हेलो गाइस, स्वागत है आपका citizen z चैनल पर और masters of horror season 3 में आज आप देखने वाले हो इसका 11th episode the spirit box, जिसके डायरेक्टर हैं Rob Schmidt, जो बना चुके हैं रॉन्ग टर्न। सेकंड सीजन में इनका एपिसोड था राइट टू डाई। तो चलिए अब ज्यादा देर ना करते हुए जल्दी से स्टोरी स्टार्ट करते हैं। कहानी शुरू होती है हैलोवीन के टाइम पर और हम देखते हैं दो बेस्ट फ्रेंड्स बेका और शेल्बी को। बेका जल्दी ताइवान में शिफ्ट होने वाली है, तो एक साथ ये इन दोनों का आखिरी हैलोवीन है। उन्हें कुछ ऐसा करना था जो दोनों को हमेशा याद रहे। बेका ने आइडिया दिया कि चलो सियांस करते हैं, यानी कि आत्माओं से बात करते हैं। हाल ही में शेल्बी की माँ की डेथ हो गई थी, तो क्या पता वो शेल्बी से बात करना चाहती हो, ऐसा कहना था बेका का। तो अपनी माँ से बात करने के लिए शेल्बी ने एक स्पिरिट बॉक्स तैयार कर लिया, काइंड ऑफ वीजी बोर्ड। फिर पॉइंटर के ऊपर दोनों ने हाथ रखा। फिर शेल्बी ने पूछा कि क्या हमारे आसपास कोई आत्मा है। दोनों ही जरा भी सीरियस नहीं थी, लेकिन तभी पॉइंटर मूव करके चला गया यस के ऊपर। बेका की तो हालत ही खराब हो गई, पर शेल्बी ने सवाल जारी रखे क्योंकि उसे उम्मीद थी कि उसकी माँ होगी। पर जब नाम पूछा तो नाम उसने बताया एम एल ई, यानी एमिली। एमिली इनकी क्लासमेट थी जिसने खुद अपनी जान ले ली थी। अब वो सच में एमिली की स्पिरिट है या नहीं, वो कंफर्म करने के लिए शेल्बी ने पूछा कि अगर तू एमिली है तो ये बता तूने खुद को कैसे मारा था। तब उसने बताया M R D R, murder, यानी उसने खुद को नहीं मारा था, उसका कत्ल हुआ था और ये बात आज तक किसी को पता ही नहीं। शेल्बी ने पूछा कि तुम्हें किसने मारा था और ये पूछते ही कैंडल्स अपने आप बुझ गई, यानी सियांस खत्म हो गया। और खत्म होने से पहले पॉइंटर आ चुका था एल एट आर के ऊपर, यानी लेटर। वैसे ये इन दोनों को बोलना था ताकि स्पिरिट चली जाए, पर उल्टा वो इन्हें बोलकर चली गई क्योंकि बुलाया है तो वो भी इतनी आसानी से नहीं जाने वाली। इन दोनों ने उसकी डेथ के बारे में थोड़ी रिसर्च की तो पता चला कि वो कार लेकर रिवर में कूद गई थी और बेका उसे थोड़ा बहुत जानती भी थी क्योंकि वो इसी के चीयर लीडर स्क्वाड में थी। शेल्बी के मन में ये सवाल था कि एमिली ने हमें क्यों चुना, उसने नहीं चुना, तुमने पंगे लेकर उसे बुलाया। फिर तभी शेल्बी का डैड घर आ गया, officer Dan. Shelby swimming competition जीतना चाहती है तो डैन ने बोला कि जाकर अपनी प्रैक्टिस करो। वो भी चली गई, लेकिन जब वो पूल में थी तो उसे ऐसा लग रहा था जैसे कोई और भी उसके साथ है। ये बात उसने बेका से शेयर की तो बेका ने उसे बताया कि मेरे साथ भी कुछ अजीब हुआ है, मेरे फोन पर यह मैसेज आया है जिसमें सिर्फ लेटर लिखा है। इसी बीच उनका कोच मिस्टर ड्रेक उनके पास आया, जिसे बेका पसंद नहीं करती क्योंकि इसका कहना है कि उसकी नीयत खराब है और शेल्बी के साथ वो थोड़ा फ्रैंक भी हो रहा था। बेका इसे पहले भी बता चुकी है कि ड्रेक की तेरे ऊपर नजर है, पर शेल्बी इस बात को ज्यादा सीरियस नहीं लेती। फिलहाल एक सीरियस प्रॉब्लम इनके सर पड़ चुकी है। एमिली इनसे चाहती क्या है? शेल्बी के मुताबिक इंसाफ, पर बेका के मुताबिक बदला। वो दोनों डिसाइड करते हैं कि आज रात उससे दोबारा बात करेंगे। रात को वो उसी जगह पहुंचे जहां पर एमिली की मौत हुई थी। वहां पर उसका मेमोरियल बना रखा था।
शेल्बी बताती है कि एमिली की बॉडी जब पानी से निकाली गई थी तब इसके डैड वहीं पर मौजूद थे और एमिली की लाश देखकर वो कई दिनों तक परेशान रहे थे क्योंकि टर्टल्स ने उसकी आंखों को खा लिया था। मरने से पहले उसने कई लोगों के पास आखिरी मैसेज किए थे कि मैं अपनी जान ले रही हूँ, पर क्या पता वो मैसेज उसके कातिल ने भेजा हो उसे मारने के बाद, ऐसा भी तो हो सकता है। अब बेका कार में से वो स्पिरिट बॉक्स लेने चली गई और इतने में शेल्बी पहुंच गई रिवर के किनारे अपने हाथ धोने। तभी पानी में से एक हाथ निकला जिसने शेल्बी को पकड़ लिया था, वो तो ये बचकर भाग निकली। और फिर कौन सा ये दोनों वहां पर रुकने वाली थी, भाड़ में गई बातचीत, दोनों वहां से भाग गई। फिर अगले दिन शेल्बी अपने डैड के ऑफिस से एमिली की फाइल चुरा कर ले आई। उससे पता चला कि मरने से पहले एमिली नशे में थी, उसके खून में अल्कोहल और नींद की गोलियों की मात्रा काफी हाई थी, यानी कि पानी में जाने से पहले वो मर चुकी थी। किसी ने जानबूझकर उसे कार समेत पानी में धकेला और धकेलने से पहले उसे नशे में कर दिया ताकि वो फाइट बैक ना कर सके, क्योंकि अगर उसने पिल्स और अल्कोहल ली थी मरने के लिए तो फिर पानी में जाकर डूबने का तो मतलब ही नहीं बनता। इससे साफ हो गया कि पिल्स भी उसे किसी और ने दी थी, अल्कोहल में मिला दी होगी। अब सवाल यह है कि पुलिस क्या इतनी निकम्मी है? इन दोनों ने सब कुछ फिगर आउट कर लिया तो क्या पुलिस नहीं कर पाई होगी? खैर तभी मिस्टर ड्रेक शेल्बी के पास आ गया। वो बोलता है कि तुम्हारी शक्ल एकदम तुम्हारी माँ से मिलती है और तुम मुझे उसकी याद दिलाती हो। ऐसा वो इसलिए बोल रहा है क्योंकि शेल्बी की माँ उसकी दोस्त थी। अब एमिली के दोस्तों से पूछताछ करने पर यह पता चला कि क्रिश्चियन नाम का लड़का उसे परेशान कर रहा था, जिसे बाद में स्कूल से निकाल भी दिया था। यहाँ से कुछ मिल सकता है। फिर शेल्बी अपने घर पहुंची तो आज उसका डैड जल्दी घर आ गया क्योंकि उसे शेल्बी की माँ की बहन से मिलने जाना है, यानी अपनी साली से, और पहले वो नहाएगा। इतने में वो नहा रहा था, शेल्बी ने उसके कोट में से पुलिस कार की चाबी निकाली और फिर कार में लगे सिस्टम से क्रिश्चियन के घर का पता लगा लिया। इसके बाद शाम में जब वो स्विमिंग करने पहुंची तो वहां पर एक अजीब सा मास्क पहना हुआ आदमी उसके पीछे लग गया। वो वॉशरूम में जाकर छुप गई तो वो आदमी उसके सामने एक नोट रखकर चलता बना। नोट में लिखा था कि मुर्दों को चैन से सोने दो। ये बात शेल्बी ने अपने डैड को बताई और साथ में ये भी बता दिया कि शायद ये क्रिश्चियन ने किया। डैन ने क्रिश्चियन को उठाकर उससे पूछताछ की, लेकिन कुछ भी हाथ नहीं लगा, ये तो अपने काम पर था। डैन शेल्बी को कहता है कि कहीं तेरा एक्स बॉयफ्रेंड जॉश तो नहीं था, कहीं वो कोई मजाक कर रहा हो, पर इसे पूरा यकीन है कि जॉश नहीं था। फिर शेल्बी ने जाकर सब कुछ बेका को बताया तो अचानक बेका के पेट में दर्द होने लगा। मिस्टर ड्रेक उसकी हेल्प करने आया तो उसने बोला कि दूर हट। शेल्बी उसे नर्स के पास ले जा रही थी कि तभी उसके मुंह से कुछ निकलने लगा, वो था एमिली का लॉकेट। अब बात कुछ ज्यादा ही बढ़ चुकी है, इसलिए रात में दोनों कब्रिस्तान पहुंची एमिली की ग्रेव पर। वहां पर उन्होंने फिर से एमिली से बात की। उससे पूछा कि तुझे किसने मारा था, तो एमिली ने बताया एम आर डी आर, पर ये तो बता दिया था ना, अभी और है ए के E, M R D R A K E, इससे क्या बना?
क्या नहीं बना, इससे पूरा नाम बना मिस्टर ड्रेक। मिस्टर ड्रेक ही वो कातिल है। इससे पहले कि और कुछ पूछ पाते वहां पर गार्ड आ गया, इसलिए दोनों डब्बा उठाकर निकल पड़ी। फिर शेल्बी घर पहुंची तो उसका डैड उसी का वेट कर रहा था। मजाक के मूड में वो था नहीं, इसलिए शेल्बी को सब कुछ सच सच बताना पड़ा। उसने बोला कि एमिली को मिस्टर ड्रेक ने मारा था। मिस्टर ड्रेक का उसके साथ अफेयर चल रहा था, तो शायद एमिली उसकी वाइफ को बताने वाली थी। इसी डर की वजह से उसने एमिली को नशे में करके मार डाला। ये सारे पॉइंट्स जोड़े हैं बेका ने, क्योंकि वो उन दोनों को पास से देखती थी, तभी तो वो शेल्बी को वार्न करती रहती है। खैर ये पूरी कहानी सुनकर डैन शेल्बी से पूछता है कि तुझे कैसे पता एमिली नशे में थी, ये तो पब्लिक हुआ ही नहीं था। शेल्बी ने बताया कि उसकी फाइल से जो मैंने आपके ऑफिस से चुराई। बस ये सुनकर डैन गुस्सा हो गया क्योंकि इस हरकत से उसकी जॉब जा सकती है। उसने शेल्बी को बोल दिया कि अब से कोई फोन नहीं, किसी दोस्त के साथ घूमना नहीं, घर से स्कूल, स्कूल से घर और ज्यादा से ज्यादा पूल, इसके अलावा पूरा दिन घर में। अगले दिन जब वो पूल में गई तो पूल के अंदर उसे एक लॉकेट डूबता हुआ दिखा और जब वो उसे लेने नीचे पहुंची तो नीचे से एक हाथ निकला जिससे डर कर वो जल्दी से ऊपर आ गई। फिर स्कूल में बेका से मिली तो देखा कि उसकी टांग में चोट लग गई थी। प्रैक्टिस के दौरान किसी ने इसे नीचे खींचा, यानी एमिली अब इन्हें नुकसान पहुंचा रही है। इन दोनों को उसका काम पूरा करना होगा वरना ये भी जाएंगी। अब इससे पहले कि वो दोनों कुछ सोचती, मिस्टर ड्रेक खुद उनके पास आ गया उनका हालचाल पूछने। बेका तो उसे देखना तक नहीं चाहती। वो शेल्बी को कहती है कि अपने डैड को बोल कुछ करेंगे, पर ये जानती है कि इसके डैड कुछ नहीं करने वाले, इन्हें खुद ही कुछ करना होगा, जिसके लिए इन्हें चाहिए सबूत, और सबूत मिल सकता है मिस्टर ड्रेक के घर में, जिसकी चाबी बेका के पास है। ड्रेक की वाइफ भी काम पर चली जाती है और ड्रेक भी। पीछे इनकी मेड घर का काम करके चाबी मैट के नीचे रख जाती है, तो बस वहीं से चाबी उठाकर इसने दूसरी चाबी बनवा ली। उस चाबी से दरवाजा खोलकर शेल्बी अंदर गई और बेका बाहर ही रुक गई पहरा देने के लिए। बेका ने इसे एक टेजर भी दिया है, अगर मामला बिगड़ जाए तो। इसे वो पिल्स ढूंढनी है जो ड्रेक ने एमिली को दी थी, और बेका इसे फोन पर गाइड भी कर रही है। पर शेल्बी काफी परेशान हो चुकी थी क्योंकि अंदर सेम वैसे ही मास्क उसे मिले जैसा उस नोट वाले आदमी ने पहना हुआ था। एक दिक्कत ये थी कि घर के अंदर नेटवर्क बार बार जा रहा था। घर को सर्च करते हुए शेल्बी बेडरूम में पहुंची, जहां पर उसने बेड के नीचे देखा तो वो डर गई क्योंकि बेड के नीचे पड़ी थी एक डॉल जिसे ड्रेक अपनी क्लास में यूज करता है। और आखिर में शेल्बी को वो पिल्स मिल गई। अब बस उसे बाहर आना था, लेकिन ये आसान नहीं होने वाला क्योंकि ड्रेक घर में आ चुका है। बेका उसे वार्न नहीं कर पाई क्योंकि नेटवर्क गायब हो गया। ड्रेक की आवाज सुनकर शेल्बी छुप गई और शेल्बी की आवाज सुनकर ड्रेक एक इलेक्ट्रिक नाइफ लेकर उसे ढूंढने लगा। वैसे तो शेल्बी बच जाती पर बदकिस्मती से नेटवर्क वापस आ गया, तो बेका की कॉल की वजह से उसका फोन बच गया जिसके चलते वो पकड़ी गई। लेकिन ड्रेक को फंसाने का पैंतरा वो जानती थी। वो उसी की भाषा में बात करने लगी कि मैं आपको पसंद करती हूँ, आपसे अकेले में मिलना था वगैरह वगैरह। और ड्रेक बड़ी आसानी से उसके जाल में फंस भी गया। पर जैसे ही उसने शेल्बी को टच किया, शेल्बी ने टेजर से उसे शॉक दे दिया, जिस वजह से वो सीढ़ियों से गिरता हुआ नीचे जाकर पड़ा और गर्दन टूटने की वजह से मारा गया। एमिली का बदला पूरा हुआ, कातिल मर गया।
फिर हम आते हैं एक महीने आगे जब बेका ताइवान में शिफ्ट हो चुकी है। शेल्बी एमिली की ग्रेव पर पहुंची तो इस बार उसे झटका लगा क्योंकि वो फर्जी ग्रेव थी, किसी और की ग्रेव पर नकली पत्थर रखा हुआ था। शेल्बी ने जल्दी से बेका के पास फोन मिलाया और उसे बताया कि एमिली की ग्रेव तो फेक है। तब बेका बताती है कि एमिली की बॉडी को तो जलाया गया था, लेकिन जब बेका ये बात पहले से जानती थी तो इसने बताया क्यों नहीं, क्योंकि ये सारा इसी का प्लान था। असल में एमिली को मिस्टर ड्रेक ने नहीं मारा था बल्कि इसी ने मारा था। उसे ड्रग करके उसके फोन से मैसेज किए और फिर उसकी कार को पानी में धकेल दिया। और जो पिल्स ड्रेक के घर से मिली थी वो भी इसी ने प्लांट की थी। यहाँ तक कि जो मास्क पहना आदमी था वो भी यही थी और पेट में से एमिली का लॉकेट निकलना वो भी सब फेक था। स्पिरिट बॉक्स के थ्रू एमिली ने कोई बात नहीं की थी, वो पॉइंटर भी यही हिला रही थी। और शेल्बी को पूल के पास जो कुछ दिखाई दे रहा था वो बस इसका डर था और कुछ नहीं, जिसका बेका ने अच्छे से फायदा उठाया। इसने अपनी बेस्ट फ्रेंड का यूज किया किसी को मरवाने के लिए, पर क्यों? एमिली को मारकर जब ये बच गई थी तो फिर इसने ड्रेक को क्यों मरवाया? क्योंकि ड्रेक का अफेयर पहले इसके साथ था, बाद में वो एमिली से ज्यादा क्लोज हो गया तो इसने एमिली को भी मार डाला और जाते जाते इसे ड्रेक को भी मारना था तो वो काम भी इसने पूरा कर दिया शेल्बी का यूज करके। लेकिन एक काम अब भी बाकी है, एमिली का बदला। बेका अपनी कार में कहीं बाहर जा रही थी लेकिन गैरेज का दरवाजा खुला ही नहीं। कार भी पूरी तरह लॉक होकर स्टार्ट हो गई और बेका के पास मैसेज आने लगे लेटर वाले, क्योंकि वहां पर आ चुकी थी एमिली अपना बदला लेने। अपनी कार के धुएं में घुटकर बेका मारी गई। जैसा इसने एमिली के साथ किया था वैसा ही एमिली ने इसके साथ कर दिया। अब लोग यही बोलेंगे कि बेका ने अपनी जान ले ली। इसी के साथ ही एपिसोड हुआ खत्म। तो ये एपिसोड हमारे साथ सही खेल गया। पहले हमें यकीन दिलाया कि ये तो एक supernatural स्टोरी है, पर आखिर में जाकर पता चला कि ऐसा तो था ही नहीं। एक रिवील ने सब कुछ चेंज कर दिया। लेकिन जाते जाते एक और ट्विस्ट आया जिससे आखिर में एक supernatural टच आ गया, जो कि जरूरी भी था। उससे एपिसोड और ज्यादा निखर गया। बेका को उसी की दवाई का टेस्ट मिला। अब आप बताइए आपको ये एपिसोड कैसा लगा, पांच में से कितने स्टार? बाकी रॉब श्मिट का काम तो अच्छा ही रहता है। और डैन वाले एक्टर को आपने पहले भी देखा था राइट टू डाई में, उसके भी डायरेक्टर रॉबी थे। इसके अलावा आगे जाकर शेल्बी और बेका ने फिर से एक साथ काम किया था फिफ्टी फिफ्टी में। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना और ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लो ताकि नोटिफिकेशन आपके फोन में परमानेंटली शिफ्ट हो जाए। और ज्यादा कनेक्टेड रहने के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो, वहां आपको बहुत कुछ जानने के लिए मिल जाएगा और साथ ही बाकी जगहों पर भी जिनके लिंक्स आपको मिल जाएंगे नीचे। मैं आपसे मिलूंगा अगले एपिसोड के साथ, तब तक के लिए सबको बाय।